जमीनदार परिवार का एक मेधावी बालक जो युवावस्था में संग के संपर्क में आता है और पूरा जीवन संग को समर्पित कर संग का हो जाता है जिसकी गिंती देश के महान वैज्ञानिकों में होती थी जिनकी युग्यता के कायल थे नूबल पुरुसकार विजेता वैज्ञानेक सीवी रमन संग में जिसने अपनी यात्रा युवास्वयम सेवक के रूप में शुरू की और अपनी युग्यता सामर्थ के बल पर वह संग के सर्वोच पद तक पहुँचे वे महापुरुष कोई और नहीं संग के चतुर्थ सरसंगचालक प्रोफेसर राजिंद्र सिंग थे जिन्हें प्यार से लोग रज्जु भाईया के नाम से भी जानते हैं रज्जु भाईया का जन्म 29 फरवरी 1922 को उत्तरप्रदेश के बुलंद शहर जन्पद स्थित ग्राम बनेल में हुआ इलाहबाद विश्व विद्याले से भौतिक विज्ञान में सनात कोतर की परिक्षा प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण की और वहीं अध्यापन कारे करने लगे रज्जु भाईया के जीवन की सरवाधिक चर्चित घटना है सनात कोतर की परिक्षा उनकी यह परीक्षाले ने नोबल पुरुसकार प्राप्त वैज्यानिक डॉक्टर सीवी रमन आये थे वे रज्जु भाईया की प्रतिभा से इतने प्रभावित हुए कि उन्हें बेंगलॉर चलकर अपने शोध कारे में सहयोग देने का निमंत्रन दे डाला इसके लिए डॉक्टर रमन के सहयोगी डॉक्टर कृष्णन ने संग प्रचारक बाबुराव मोगे से लंबी चर्चा की परन्तु रज्जु भाईया को यह कैसे स्वीकार होता क्यूंकि उन्होंने आजीवन अविवाहित रहे कर अपने जीवन का लक्ष मा भारती की आराधना को ही बना लिया था उनके इस निर्णय ने उनके माता पिता को भी स्तब्ध कर दिया था जो घर में पुत्रवधु लाने का सपना संजो रहे थे रज्जु भाईया अध्यापन के साथ साथ संग कारे को समय दे रहे थे किन्तु उनके मन में देश, समाज और राश्ट्र के लिए अधिक करनी की इच्छा थी इसलिए वर्ष 1966 में विश्व विद्याले से त्याग पत्र दे कर वे पूर्ण तह संग कारे को गतिमान करने में जुट गए आपात काल के दौर में रज्जु भाईया प्रोफेसर गौरव कुमार के नाम से निरंतर प्रवास करते रहे और स्वैम सेवकों द्वारा किये जा रहे सत्या ग्रह को दिशाप्रदान की उनकी इस असामाने प्रतिभा और कुशल संगठन क्षमता के चलते उन्हें 1977 में सहसर कार्यवाह और 1977 में सरकार्यवाह जैसा महत्वपून दाइत्व सौपा गया नौ वर्ष तक इस दाइत्व का निर्वहन करते हुए रज्जु भईया ने पूरे देश का प्रवास किया इसके बाद वहे दिन भी आया जिसने प्रोफेसर राजेंद्र सिंग को सरसंगचालक राजेंद्र सिंग बना दिया 11 मार्च वर्ष 1994 को नागपुर में रेशिम बाग में ततकालीन सरसंगचालक ने उन्हें सरसंगचालक का दाइत्व सौप दिया एक अध्यापक और स्वैम सेवक के रूप में रज्जु भईया अपने साथियों और विद्यार्थियों में तो प्रसिध थे ही किन्तु एक धनाडे और संपन परिवार से आने के बावजूद संग प्रचारक की कठिन दैनिक चर्या और तपोनिष्ठ जीवन को उन्होंने जिस सरलता से आत्म साथ कर लिया था वह समरपन और त्याग संग के प्रचारकों की विशिष्टता है यदि किसी को भारत की त्याग मई जीवन पधती का परिचय लेना हो सेवा वरत, अनुशाशन, मिलन सारिता, मित्व्यायता और बौधिक चिंतन का संगम देखना हो तो संग प्रचारक के जीवन को देख लीजिए ये अपने शरीर के जीर्ण शीर्ण हो जाने तक सतत निष्ठा भाव से माभारती की सेवा में संलगन रहते हैं अपनी संपूर्ण उर्जा से समाज में नवसंचार करते हैं रजू भाया भी अपने इसी दायत्व का निर्वहन रीड की हड़ी में चोट के बाद भी करते रहें शारिरिक दुर्बलता के चलते 10 मार्च 2000 को उन्हों ने श्रीकुप हली सीता रमया सुदर्शन को सरसंगचालक का दायत्व सौप दिया और सरसंगचालक से सामान ने कारे करता बन गए दायत्व से निवरत होने के बाद रज्जू भईया पुने के कौशिक आश्रम में रहते हुए संग कारे चिंतन में सक्रिय थे 14 जुलाई 2003 उन्होंने अपने शरीर को त्याग दिया आज भी वे स्वैम सेवकों के लिए प्रेर नासरोत है झाल